Dear students, AP study में आप सभी का स्वागत है। आज हम जो आपके लिए टॉपिक लेके आए हैं वो है how to be an ideal student, एक आदर्श विद्यार्थी कैसे बने। आज हम जानेंगे कि एक जो आदर्श विद्यार्थी होता है उसके अंदर क्या-क्या गुण होता है। अगर हमारे अंदर वो सारे गुण नहीं हैं तो हमें इस वीडियो से उसको सीखना पड़ेगा, उसे अपनाना पड़ेगा। अगर हम एक सफल इंसान बनना चाहते हैं, हमारा जो भी उद्देश्य है जीवन का, अगर हम उसे प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो हम, हमें जो काम करना पड़ेगा वो है कि हमें एक आदर्श स्टूडेंट बनना चाहिए। अब मैं बारी-बारी से आपको कुछ उनकी जो क्वालिटीज़ होती हैं, उनके जो गुण होते हैं, उन्हें मैं बताऊंगी, जिसके माध्यम से आप उन्हें अपना के अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं और एक आदर्श विद्यार्थी की भूमिका बखूबी निभा सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारा जो रूटीन है उसमें हम जब किसी भी दिन का शुरुआत हमारे सुबह के समय से होता है तो सुबह का समय ही हम एक बेहतर क्वालिटी के साथ करें और सुबह हमको जल्दी उठने की आदत डालनी चाहिए। अगर हम एक छात्र हैं तो हमें चार या पाँच बजे, अधिकतम पाँच बजे तक उठ ही जाना चाहिए। अगर आप सुबह जल्दी उठते हैं तो ऐसा माना जाता है कि ये जो समय होता है ब्रह्म मुहूर्त होता है और इस समय पे अगर आप पढ़ाई करते हैं ब्रह्म मुहूर्त के समय, तो रात्रि के समय जब आप एक लंबा विश्राम लिए रहते हैं तो आपका जो दिमाग होता है, आपके जो विचार होते हैं आपके मस्तिष्क में, वो सब शांत हो गए होते हैं। आपके विचार, आपके मस्तिष्क में किसी भी प्रकार का विचार नहीं होता। आपका मन शांत होने के कारण इस समय जब आप पढ़ाई करते हो तो वो पूर्ण रूप से आपके दिमाग में स्थिर रूप से बैठ जाता है। लंबे टाइम तक आप उसे याद करके रख सकते हैं, उसे भूलेंगे नहीं। मतलब अगर आप सुबह उठ के पढ़ाई करते हैं तो आप कम समय में अधिक से अधिक उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, अधिक पाठ्यक्रम को या अधिक कोर्स को अपना पढ़ के उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये पहला चीज़ है कि हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए और सुबह आप तभी जल्दी उठ पाएंगे जब आप लेट नाइट जगेंगे नहीं। अगर आप रात्रि को भी अगर 10 बजे या अधिकतम 11 बजे तक सो जाते हैं तभी आप सुबह जल्दी उठ पाएंगे। तो हमें सुबह जल्दी उठने के लिए रात के शेड्यूल को भी निर्धारित करना पड़ेगा। दूसरा चीज़, हमें हमेशा अपनी माता-पिता के आज्ञा का पालन करना चाहिए। हम जनरली देखते हैं कि हम जब सिक्स से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जब पहुंचते हैं, जब हमारा टीन एज होता है, हार्मोनल चेंजेस होते हैं बहुत सारे हमारे बॉडी में, तो उस समय जो स्टूडेंट्स हैं उनमें ऐसा देखा गया है, साइंटिफिकली ऐसा देखा गया है, हार्मोनल चेंज के कारण उनके अंदर बहुत सारे आ, और बुराइयाँ भी आ जाती है बोलना चाहिए कि बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं, ईगो प्रॉब्लम आ जाता है, ईर्ष्या या जलन की भावना आ जाती है एक दूसरे के प्रति और बहुत सारे बदलाव हमारे हार्मोनल चेंज के कारण हमारे शरीर में और हमारे व्यवहार में देखा गया है। तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं बस यही कहना चाहूँगी कि हमारा जो रवैया है या व्यवहार है हमारे माता पिता के प्रति, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस टीन एज में चिड़चिड़ेपन व्यवहार के कारण उल्टा सीधा अपने माता पिता को कुछ भी बोल देते हैं, जिसके कारण जाने अनजाने में वो उनका दिल दुखा देते हैं, या हमारा बात करने का टोन ऐसा होता है जिससे हमारे माता पिता बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाते हैं। तो हम जब भी अपने से बड़ों से या पेरेंट्स से बात करते हैं तो हमें हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि मेरे इस बात करने के तरीके से या मेरे इस बात करने से के ढंग से उनका, उनको हर्ट ना हो। अगर आपके पेरेंट्स आपको कुछ काम करने के लिए बोलते हैं, उस समय आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो हम बहुत ही रूडली टोन में बोल देते हैं कि भाई अभी मैं काम नहीं कर सकता, मेरे को नहीं करना है। तो अगर आप चाहें तो उसे पोलाइटली भी बोल सकते हैं कि भाई मम्मी पापा आप थोड़े टाइम रुक जाइए, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, उसके बाद मैं आप जो काम बोल रहे हैं उसे मैं कर दूंगा। तो हमें अधिक से अधिक स्नेह अपने माता पिता को भी देना चाहिए। नेक्स्ट चीज़ है कि हमें पॉजिटिव रहने के लिए ईश वंदना करनी चाहिए, ईश्वर की प्रार्थना करनी चाहिए। चाहे भगवान आप किसी भी भगवान को मानते हो और चाहे आप किसी भी भगवान की आराधना करते हो, उनके सामने दो मिनट बैठिए, हाथ जोड़िए, आप कुछ जीवन में जो पाना चाहते हैं एक बार उनके सामने कहिए। ऐसा बोला जाता है कि किसी चीज़ की अगर आपको तीव्र इच्छा है तो पूरा जो कायनात है, पूरी जो प्रकृति है वो उसे आपको दिलाने के लिए जुट जाती है। तो सच्चे मन से आप भगवान के सामने आपकी जो भी इच्छा है उसे आप प्रेयर करते हैं, आप उनके सामने नतमस्तक होते हैं, तो उससे क्या होता है, एक जो सकारात्मक ऊर्जा है उसका संचार आपके चारों तरफ होने लग जाता है। तो एक बहुत अच्छा गुण है और बचपन ही ऐसा समय होता है, एज होता है जब आप भगवान के सामने प्रार्थना करना, हाथ जोड़ना सीखते हैं। अगर आपने बचपन में ये नहीं किया, आप मान लीजिए कि आप जब ज़्यादा उम्र के हो जाएंगे तो पूजा पाठ करना या भगवान के सामने नतमस्तक होना, ये ये सब कुछ को सीखना आपके लिए बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा या कभी आप जीवन में सीख ही नहीं पाएंगे। तो आप एक आस्तिक बनना चाहते हैं तो आप बचपन से ही ये सारे गुण को अपने अंदर डालिए। हमेशा हमको टाइम टेबल बना के अपने जो दिनचर्या है उसका पालन करना चाहिए कि हमारे पास एक प्रॉपर टाइम टेबल हो कि मुझे कितने बजे उठना है, कितने घंटे पढ़ाई करना है, कितने बजे से कितने बजे मुझे मुझे नहा लेना है, स्कूल टाइमिंग क्या है, स्कूल से आने के बाद मेरा क्या रूटीन रहेगा, मुझे खेलना कब है, मुझे होमवर्क कितने टाइम करना है, है ना, और कितने बजे तक मुझे डिनर कर लेना है और कितने बजे तक मुझे सो जाना है। तो अगर आप एक प्रॉपर टाइम टेबल में चलते हैं तो आपका शरीर स्वस्थ भी रहेगा और आप सही समय पे अपने जो सारे काम हैं उसे कंप्लीट भी कर लें, कर लेंगे। हमें हमेशा पंक्चुअल होना चाहिए। पंक्चुअल मतलब होता है समय के पाबंद होना। हमें हर चीज़ में समय के अगर हम पाबंद होते हैं तो सही समय पे हमारा काम कंप्लीट हो जाता है और दूसरों के सामने भी हम एक अच्छा इंप्रेशन या एक अच्छा प्रभाव डाल सकते हैं। अगर आप पंक्चुअल हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको खुद को होगा। आप अगर पंक्चुअल हैं, सही समय पे अपना काम कर लेते हैं, अगर गृह कार्य कर लेते हैं तो आप पढ़ाई में अच्छे बने रहेंगे। अगर आप सही समय पे स्कूल जाते हैं तो जो आपके स्कूल के टीचर्स हैं उनके भी नज़र में आएंगे कि हाँ ये बच्चा क्या है, पंक्चुअल है। सही समय पे आप अगर अपना काम कर लेते हैं तो आपके दिमाग में एक्स्ट्रा कोई प्रकार का टेंशन नहीं रहेगा कि भाई मुझे इस काम को करना है, क्योंकि सही समय पे आपका वो काम हो जाए रहेगा। तो एक बहुत अच्छा गुण है कि हमको पंक्चुअल होना चाहिए, समय का पाबंद होना चाहिए, हमेशा हमें अनुशासित रहना चाहिए। स्कूल के जो नियम हैं उसका हमको क्या करना चाहिए, पालन करना चाहिए, क्योंकि स्कूल में जो भी अनुशासन या डिसिप्लिन हमको सिखाया जाता है वो हमारे फ़ायदे के लिए रहता है। पूरा ये संसार एक नियम के आ, आ, नियम से ही चल रहा है। सही समय पे सूर्योदय होता है, प्रतिदिन सूर्यास्त होता है, बारिश के मौसम में बारिश होता है, ठंडी के मौसम में ठंड आती है। तो हमारा जब ये प्रकृति एक नियम में बंधा हुआ है, अनुशासन में बंधा हुआ है, तो फिर हम क्यों नहीं? अगर हम इन अनुशासन का अपने जीवन में पालन करते हैं तो बहुत ही कम समय में और कम मेहनत में हमको ज़्यादा अच्छा परिणाम मिल सकता है और हमको सफलता हासिल हो सकता है। आप एक अनुशासित अगर जीवन जीते हैं तो ऐसा जीवन में कोई भी चीज़ या कोई लक्ष्य ऐसा नहीं है जिसे आप प्राप्त नहीं कर सकते। आप हमेशा अपने शिक्षकों की आज्ञा का पालन करना करना और उनको रिस्पेक्ट भी देना, ये भी एक क्वालिटी है। बहुत सारे बच्चे टीचर जो बोले रहते हैं या जो कुछ एडवाइस दिए रहते हैं उसको इग्नोर कर देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं। शिक्षक जो होते हैं वो हमसे ज़्यादा अनुभवी होते हैं, बहुत साल उनको पढ़ाने का एक्सपीरियंस होता है, उनको पता होता है कि कौन सा बच्चा आ, आ, का स्टैंडर्ड कैसा है, तो उसके अनुसार आपको कुछ सलाह दे रहे हैं या आपको कुछ काम करने के लिए दे रहे हैं तो बिल्कुल उस काम को आपको करना चाहिए। एक बहुत अच्छी क्वालिटी है कि आप दूसरों का जो है कहना वो मानते हैं, ठीक है। और उसके साथ ही साथ आपको आपको टीचर की आज्ञा का पालन भी करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे गुरु हैं, हमें ज्ञान देते हैं, जिनकी बदौलत हम अच्छे अच्छे गुण हमारे अंदर आता है, हमें अच्छी नॉलेज मिलती है, बहुत सारे नैतिक शिक्षा हमें मिलता है जिसके आधार पे हम एक अच्छा इंसान बन पाते हैं। तो उनकी बहुत बड़ी एक कृपा होती है हमारे ऊपर। तो हमें हमेशा जहाँ भी जब भी मिलें तो उनको हम हमें क्या करना चाहिए, रिस्पेक्ट देना चाहिए। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कहीं जाते आते अपने टीचर से मिल गए तो उनके उनसे मुंह छुपाते फिरते हैं या कहीं छिप जाते हैं, सामने नहीं आना चाहते या उनको रिस्पेक्ट नहीं देते। ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, है ना। जिन्होंने हमारे लिए इतना कुछ किया, हमें ज्ञान दिया, इस काबिल बनाया, तो आप जीवन में जब सफल भी हो जाएंगे फिर, फिर भी अपने गुरुजनों को हमें नहीं भूलना चाहिए, उनको बिल्कुल रिस्पेक्ट देना चाहिए। आपके स्कूल में जो भी कुछ एक्टिविटी होता है, है ना, आपके करिकुलम से आ, अलग, जैसे कि आपका सिलेबस है, पढ़ाई है, वो तो आपको करना ही है। उसके अलावा अगर आपके स्कूल में कल्चरल एक्टिविटी होता है, सांस्कृतिक प्रोग्राम होता है, सिंगिंग हो गया, डांसिंग हो गया, डिबेट हो गया, तो इन सब चीज़ में हमको क्या करना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए। बहुत सारे बच्चों को देखा गया है कि स्टेज में जाने से डर डरते हैं, उनको स्टेज फियर रहता है। तो वो आप जब ज़्यादा एज के हो जाते हैं और आप अचानक से उस जो अपनी अयोग्यता है उसको आप दूर करना चाहोगे तो ये पॉसिबल नहीं है। आपको क्या चाहिए, अगर आप उस चीज़ का स्कूल लाइफ से ही प्रैक्टिस करते हो, छोटे-छोटे गीत, कविता, भाषण हो गया, डिबेट हो गया, इसमें आप अगर पार्टिसिपेट करते हैं, सिंगिंग डांसिंग हो गया, तो आपको स्टेज में बार-बार जाने का मौका मिलता है। उससे स्टेज में खड़े होकर बोलने का या आपको परफॉर्म करने का जो डर है, भय है जो लोगों के मन में रहता है, वो क्या हो जाएगा, आपका दूर हो जाएगा। इससे आपका मानसिक विकास भी होता है। हमारे स्कूल में जो स्पोर्ट्स होते हैं, एनएसएस होता है, स्काउट होता है, ये सारे एक्टिविटी में हमको क्या करना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए, है ना। क्योंकि हमें केवल पढ़ाई में अव्वल नहीं रहना है, केवल हमारे दिमाग को तंदुरुस्त नहीं रखना है, बल्कि हमें शारीरिक रूप से भी स्ट्रांग बनना है। और आप जानते ही हैं कि healthy mind lives in a healthy body, कि एक जो स्वस्थ मस्तिष्क होता है उसका निवास हमेशा एक स्वस्थ शरीर में ही होता है। तो इसीलिए आप आपके स्कूल स्कूल में जो भी कुछ कार्यक्रम होता है उन सब में हमें क्या करना चाहिए, पार्टिसिपेट अधिक से अधिक मात्रा में करने की कोशिश करनी चाहिए और पढ़ाई में भी हमको अव्वल आने की कोशिश करना चाहिए। होमवर्क हमेशा हमें टाइम पे घर पे कर लेना चाहिए और हो सके तो कल जो टीचर आपको जो लेसन पढ़ाने वाले हैं उसको भी थोड़ा सा रीड करके जाइए, उससे आप देखेंगे बहुत ज़्यादा अंतर पड़ता है। क्या अंतर पड़ता है कि अगर आप एक बार घर में जो टॉपिक आपको कल पढ़ाया जाने वाला है उसे अगर आप पहले से प्रिपेयर करके घर से चले जा रहेंगे तो आप देखेंगे जब टीचर आपको उस टॉपिक को पढ़ाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा वो आसान लगता है और बहुत जल्दी आपके समझ में आ जाता है। जब हम घर में हैं तो अपनी माँ का उनके गृह कार्य में थोड़ा बहुत हाथ बटाना ज़रूरी है। इससे ना केवल हम घर के छोटे-मोटे काम करना सीख जाते हैं, बल्कि जब हमको हॉस्टल में जाना रहता है, घर को छोड़ के जब हम एक हॉस्टल लाइफ जीते हैं तो भी हमको एक आइडिया हो जा रहता है कि घर के जो छोटे-मोटे काम हैं जो हॉस्टल में जाके हमको खुद को करने हैं, जैसे खुद का कपड़ा धोना है, बर्तन साफ करने हैं या थोड़ा बहुत साफ सफाई करना है, ये सब चीज़ हमको आना चाहिए। ये हमको ही मजबूत करता है, हमारी ही क्वालिटी को निखारता है। और दूसरा क्या होता है, हमारी जो माता हैं अगर हम उनका हेल्प कर देते हैं तो उनका भी क्या हो जाता है, हाथ बढ़ जाता है, उनका जो आ, घर का काम करने का जो उनका बोझ होता है वो भी थोड़ा कम हो जाता है। आप जनरली देखे होंगे कि आपकी जो माता जी होती हैं वो अट्ठारह घंटे, उन्नीस घंटे आपके घर में काम कर रही होती हैं, थक जाती हैं। अगर आप थोड़ा सा उनका हाथ बटा देते हैं तो उनके मन में आपके लिए एक अलग से स्नेह आएगा कि बच्चा पहले से आके मेरी थोड़ी सी काम में मदद करेगा। तो आ, आपके प्रति उनका लगाव झुकाव भी बढ़ेगा और एक तरीके से आप अपनी माँ की क्या कर पाएंगे, हेल्प भी कर पाएंगे। और जब आप जब आप फ्रेंड्स बनाते हैं तो हमको हमेशा याद रखना चाहिए कि ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि आपके कितने सारे फ्रेंड हैं, बहुत सारे फ्रेंड हैं। आपको बहुत सारे फ्रेंड बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप लिमिटेड फ्रेंड बनाइए, लेकिन आपके वो जो फ्रेंड्स हैं वो आपके तरह होने चाहिए। अगर उनके अंदर अच्छाई नहीं है, वो अगर बुरे व्यक्ति हैं या बुरी संगति में फंसे हुए हैं, तो उनकी संगति में आप भी अपना जीवन बर्बाद कर सकते हैं। तो हमेशा लिमिटेड, सीमित फ्रेंड्स बनाइए। बहुत ज़्यादा अगर आप फ्रेंड सर्कल अपना क्रिएट करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके पढ़ाई से आपका ध्यान भटकेगा, आपका समय बर्बाद होएगा। तो उससे अच्छा है कि आप एक लिमिट में, सीमित में फ्रेंड्स बनाइए जो बहुत अच्छे हों, पढ़ाई में हो सकते हैं अच्छा है, या कोई अदर एक्टिविटी स्पोर्ट्स वगैरह में अच्छा है। मतलब हर फ्रेंड आपका एक अच्छा इंसान हो जिसके साथ आपका विचार मिलता हो, जो आपके टाइप का है, उसी टाइप के लड़कों को ही या लड़कियों को अपना फ्रेंड बनाएं। तो फ्रेंड सर्कल आपका बहुत ही स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। आजकल देखा गया है कि जब से बच्चों के हाथ में मोबाइल आया है, वो क्या करते हैं, इंटरनेट तो है हर किसी के पास, तो वो सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, ये सब में अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, है ना। और एक बार मोबाइल में सोशल मीडिया में घुसे, मतलब पाँच मिनट आप चलाने के लिए मोबाइल छुले छुए हो, लेकिन आपका एक घंटा या दो घंटा कब निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो हमें एक शेड्यूल बना लेना चाहिए कि हमें केवल शनिवार या रविवार को ही मोबाइल कुछ आधे घंटे या पंद्रह मिनट के लिए ही हमको सोशल मीडिया का यूज करना है। जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो अच्छा नंबर पाना चाहते हैं, सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो सोशल मीडिया से दूर रहना चाहिए। और आजकल ये भी देखा गया है कि जो बच्चे हैं वो ऑनलाइन गेम जैसे पबजी वगैरह हो गया, इन सब चीज़ में इन्वॉल्व रहते हैं। अगर आप ऑनलाइन गेम खेलना बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर आप किस टाइप के गेम का चुनाव कर रहे हो वो भी इम्पॉर्टेंट है। जनरली जो अभी जो फेमस गेम्स हैं उसमें हिंसक चीज़ें ज़्यादा बताई जाती है, मार पीट ये सब, तो इन सब चीज़ों का नकारात्मक जो प्रभाव है वो एक जो बच्चा है उसके दिमाग में पड़ता है, है ना। तो हो सके तो हमें इन सारे जो ऑनलाइन गेम हैं, जो बुरी चीज़ें सिखा रहे हैं, तो उन सभी चीज़ों से हमको क्या करना चाहिए, दूरी बना के रखनी चाहिए। उसके बजाय आप ऑनलाइन चेस खेल सकते हैं, या आप क्विज वगैरह सॉल्व कर सकते हैं जिससे आपका दिमाग बढ़ेगा। या आप ऐसे बहुत सारे गेम्स होते हैं जिससे आपको आपका जो रीजनिंग पावर है उसको बढ़ाने का मौका मिलेगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आप ऑनलाइन गेम भी खेलना चाहते हैं तो किस प्रकार के गेम को आपको अवॉइड करना चाहिए और किस प्रकार के गेम को आपको खेलना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि जब आप टाइम टेबल बनाते हो तो आपका जो सब्जेक्ट होता है उसको भी आपको इक्वल टाइम देना चाहिए। जैसे कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारे छः सब्जेक्ट हैं तो किसी सब्जेक्ट को हमने आज पढ़ा, किसी सब्जेक्ट को हम कल पढ़ रहे हैं, किसी को दो घंटा पढ़ रहे हैं, किसी को आधा घंटा पढ़ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। क्योंकि हमारे जो छः सब्जेक्ट हैं, छः सब्जेक्ट में इक्वल मार्क्स होते हैं, सब में सौ सौ नंबर का आ, हमारा पेपर होता है। तो हमें चाहे कोई सब्जेक्ट सरल लगे या कठिन, हर विषय को हमको समान समय देना चाहिए। मान लीजिए अगर आप एक दिन में तीन घंटे पढ़ सकते हैं और अगर आपका छः विषय है तो आधा आधा घंटा करके आप छः विषय को पढ़िए, आपका तीन घंटा कंप्लीट हो जाता है। या आप हर विषय को एक एक घंटा पढ़िए, आप एक प्रॉपर टाइम टेबल बना लीजिए, पहले मेरे को हिंदी हिंदी को पढ़ना है, उसके बाद इंग्लिश, फिर विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, गणित, तो संस्कृत। तो आप एक प्रॉपर टाइम टेबल बना लीजिए, उसी टाइम टेबल से अगर आप प्रतिदिन पढ़ते हैं तो आपको उस टाइम पे पढ़ने का मन भी करेगा। आपके घर में एक ऐसा स्थान होना चाहिए जहाँ पे ज़्यादा शोरगुल ना हो, कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। हमेशा उस स्थान पे ही बैठ के पढ़िए और उसी टाइम टेबल पे बैठिए। आपने सुना होगा कि हमारी बॉडी में भी एक क्लॉक होता है, मतलब आपका डेली अगर दो बजे दोपहर को खाना खाने का रूटीन है तो जैसे ही दोपहर का दो बजेगा आपको भूख लगना स्टार्ट हो जाएगा। डेली अगर आपको दस बजे रात को सो जाने का आदत है तो दस जैसे ही बजेगा आप ऊँघने लगेंगे, आपको नींद आने लगेगी। तो वैसे ही पढ़ाई में भी हमारे में, हमारे बॉडी में जो क्लॉक होता है, जो घड़ी होती है, उसका प्रभाव पड़ता है। तो अगर आपका अगर रूटीन है कि आप सुबह पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक पढ़ेंगे तो वो टाइम आपका बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। उस टाइम पे आपका मन बिल्कुल भी विचलित नहीं होगा और तीन घंटे आप प्रतिदिन बहुत अच्छे से कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ाई कर सकते हैं। तो एक फिक्स टाइम टेबल आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। हमेशा हर बच्चों को एक टारगेट बना के चलना चाहिए कि आपको इस साल कितना परसेंट लेके आना है। अगर आपको साठ परसेंट लाना है, सत्तर परसेंट लाना है या अस्सी परसेंट लाना है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको परसेंट से कोई मतलब ही नहीं होता है, उनको तो बस ये रहता है कि कैसे भी करके हम सेकेंड डिवीजन, थर्ड डिवीजन जैसे भी हो हम पास हो जाएं। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। हर साल हमको एक टारगेट रखना चाहिए कि इस साल मेरे को सेवेंटी परसेंट लाना है। फिर हमको जो हमारा टारगेट है उसी के अनुसार हमको मेहनत भी करना पड़ेगा। अगर आपने सोचा है कि मेरे को सेवेंटी परसेंट इस साल लाना है तो आपको उसी के अनुसार एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। उस टाइम टेबल को आपको फॉलो करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तभी जाके आपका सेवेंटी परसेंट आएगा। हमेशा आपको मेहनती बनना चाहिए, आलसी बिल्कुल भी नहीं होना है।
क्योंकि आलस करने से आपको जीवन में कभी भी कोई सफलता मिलने वाली नहीं है। अगर आप जितना ज़्यादा मेहनत करते हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप जितना ज़्यादा पढ़ाई करते हैं उतना ही नंबर, अच्छा नंबर आप स्कोर कर सकते हैं, उतना ही ज़्यादा उस विषय का नॉलेज आपके अंदर रहेगा। और अगर आपके अंदर ज़्यादा जानकारी है, ज़्यादा नॉलेज है, तो वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा इन फ्यूचर, आपके भविष्य में वो ज़रूर आपको फ़ायदा देगा। स्टूडेंट लाइफ में अगर हम जी रहे हैं तो हमें हमेशा चाहिए कि हमें एक सादगी भरा जीवन जीना चाहिए। बहुत लोगों को देखते हैं कि जब वो टीन एज में आते हैं तो मेकअप वगैरह में आ, या हेयर स्टाइल अलग अलग टाइप का करके आ गए, या आ, या विषय से हटके इधर उधर ध्यान भटकाने लग जाते हैं, तो वो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। हमको चाहिए कि हम बिल्कुल आ, हमारा जो गोल है, हम हमारा जो लक्ष्य है कि हमको एक पढ़ना है, अच्छा परसेंट प्राप्त करना है, हमको एक अच्छा इंसान बनना है, तो उस चीज़ पे हमको फोकस करना चाहिए। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो एक सादगी भरा जीवन जीना चाहिए, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि सादगी से बड़ा दुनिया में कोई फैशन होता नहीं है और सादगी एक ऐसा फैशन है जो कभी बदलता नहीं है। जनरली आपने देखा होगा बहुत सारे कपड़े होते हैं या जो हेयर स्टाइल होता है वो समय के अनुसार उसका ट्रेंड बदलते जाता है, लेकिन सादगी एक ऐसी चीज़ है जो ना कभी बदलती है, है ना, और उसका इम्पोर्टेंस हमेशा सबसे ज़्यादा रहता है, उसका महत्व सबसे ज़्यादा हमेशा रहता है, चाहे वो कोई भी समय हो। तो स्टूडेंट लाइफ में हमेशा एक सादा सुंदर सादगी भरा जीवन हमको जीना चाहिए, जिससे हमारा दिमाग कभी भी इधर उधर गलत दिशा में डिस्ट्रैक्ट ना हो। एक और चीज़ देखा गया है कि जनरली जो बच्चे गरीब वर्ग से आते हैं, गरीब हैं या जिनके माता-पिता पढ़े नहीं हैं, तो उन लोग बहुत आसानी से ब्लेम कर देते हैं कि भाई हमारे माता-पिता तो गरीब हैं, या हम गांव क्षेत्र से आते हैं, या हमारे माता-पिता खुद पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उस स्थिति में हम अच्छा परफॉर्म कैसे कर सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। ये बहुत ही गलत सोच है कि आपके माता-पिता पिछड़े हुए हैं, इट मीन्स आप भी पिछड़ जाओगे। आपके माता-पिता ने जो अपने जीवन में दुख भोगा है, आप कोशिश करिए कि वो दुख आपको अपने जीवन में ना भोगना पड़े। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना चाहिए और आप जो बनना चाहते हो अपने लाइफ में उस दिशा में आपको आगे बढ़ना चाहिए, मेहनती होना चाहिए। तो और हमेशा आपके माता-पिता जिस भी जो भी कंडीशन में है उनका रिस्पेक्ट करिए। ऐसा नहीं है कि वो अनपढ़ हैं या गरीब हैं तो आप उन, आप उन, उनका सम्मान करना कम कर देंगे। तो अपन अपनी जैसे कि कोई बच्चा है वो ये हमेशा अपने माता-पिता को ब्लेम ना करे कि उनके कारण मैं कमज़ोर हूँ या उनके कारण मैं सफल नहीं हो पा रहा हूँ। ये बहुत ही गलत बात है, क्योंकि जनरली देखा गया है कि जितने भी महान व्यक्ति हुए हैं वो गुदड़ी के लाल होते हैं। इट मीन्स वो बहुत ही गरीब परिवार में अनपढ़ माता-पिता के बच्चे होके भी पूरे संसार में अपना नाम रोशन किए हैं। तो सब चीज़ आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या बनना चाहते हो, आप सफल होते हो या असफल होते हो, दोनों के लिए जिम्मेदार आप खुद ही हो। चलिए तो आ, एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी कि आपको पढ़ाई में तो आपको अव्वल रहना ही है, उसके साथ साथ आपको नैतिक शिक्षा भी अपने अंदर ग्रहण करनी है। कुछ मोरल क्वालिटीज़ हैं जिसे हमारे अंदर होना चाहिए, जैसे कि आप हो सके तो पहला बात आपको किसी से जलन नहीं होना चाहिए। जनरली देखा जाता है कि पढ़ाई में हमसे कोई आगे निकल रहा है तो हम हमें उससे जेलसी हो जाती है, हम उसको कॉपी नहीं देंगे, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जेलसी की भावना नहीं होनी चाहिए। आप बोलते हैं ज्ञान बांटने से बढ़ता है, है ना। तो आप भी आप उसकी हेल्प कीजिए, बिल्कुल हेल्पिंग नेचर के रहिए। ये भी एक क्वालिटी कि हमको एक हेल्पिंग नेचर का होना चाहिए, है ना। तभी आप आप एक अच्छा इंसान बन सकते हैं। हमको दूसरों से कभी भी ईर्ष्या नहीं करनी है, बल्कि और बेहतर से बेहतर परफॉर्म करने के लिए हमें अपनी मेहनत को और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। किसी दूसरे से अपनी तुलना मत कीजिए कि वो गोरा है मैं काला हूँ, वो ज़्यादा अमीर है मैं गरीब हूँ, वो शहर का है मैं गाँव का हूँ। ऐसी तुलना बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप मेहनत करते हो, आप अपने आप को निखारना चाहते हो, तो दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है जो आपको रोक सकती है। हमेशा सच बोलना चाहिए, झूठ कभी भी नहीं बोलना चाहिए इंसान को, क्योंकि अगर आप एक झूठ बोलते हो तो उसी झूठ को छुपाने के लिए आपको न जाने कितने सारे झूठ बोलने पड़ेंगे और आपका दिमाग इन्हीं सब चीज़ों में उलझा हुआ रहेगा। तो बिल्कुल सादगीपूर्ण जीवन जिए और कोशिश करिए कि हमेशा सच बोलिए। सच बोलने से होगा ये कि आपका जो विश्वास है लोगों के प्रति, लोगों के मन में आपके प्रति जो विश्वास है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, जो आपको जीवन में एक सफल व्यक्ति बनाने के में काम आएगा। तो ये सारे क्वालिटीज़ हैं एक आदर्श स्टूडेंट के। आप एक बचपन का जीवन जी रहे हो, ये जो आपका समय है, बोला जाता है कि कच्चे मिट्टी के समान है अभी आप, आपको जिस आकार में ढाल दिया जाए, है ना, उसी आकार में ढल जाते हैं। तो आप कोशिश करिए मेरे वीडियो को, मेरा ये जो वीडियो है इसे बनाने का मेरा जो मकसद है वो तब सार्थक हो जाएगा अगर आप में से कोई भी बच्चा इन जितनी भी क्वालिटीज़ मैं बताई हूँ उसमें से अगर दो चार क्वालिटीज़ को भी अपने अंदर, दो चार गुणों को भी अपने अंदर अगर समाहित कर लेता है तो मेरा वीडियो बनाने का ये जो मकसद है वो सार्थक हो जाएगा। हम चाहते हैं कि हमारे आज के जो नवयुवा हैं, जो हमारे बच्चे हैं, वो एक बेहतर इंसान बने। केवल पैसा कमाना एक मकसद नहीं होता है, पैसा तो हर कोई व्यक्ति कमा लेता है, आजीविका अपनी कैसे भी करके इंसान चला लेता है, लेकिन हमको एक सफल इंसान बनना है और साथ में हमको क्या बनना है, एक अच्छा इंसान भी बन के दिखाना है, आ, समाज का एक जिम्मेदार इंसान भी या एक जिम्मेदार नागरिक भी बन के हमको दिखाना है, तभी हम समझ सकते हैं कि हमारा जीवन सार्थक हो गया है। तो यही समय होता है हमारे बचपन का समय, स्कूल लाइफ का समय। तो कोशिश करिए आप जिस भी उम्र में हैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे गुणों को अपने अंदर समाहित करिए। तो आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो, तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanking you.